हेलो दोस्तों, मैं अक्षय आप सबका स्वागत करता हूं आप सबके अपने यूट्यूब चैनल Learning Guru पर। तो कैसे हो आप लोग? उम्मीद करता हूं सब अच्छे होंगे और पढ़ाई कर रहे होंगे। तो आज की इस वीडियो का टॉपिक है ना, बड़ा ज़रूरी सा है। देश में कृषि मतलब एग्रीकल्चर का इंपॉर्टेंस क्या है, इसके बारे में आज हम बात करने वाले हैं। जैसे आपको पता है, हमारे भारत देश में अर्थव्यवस्था एक ऐसी चीज़ है जिसके ग्रोथ के बारे में, विकास के बारे में हर कोई सोचता है, बट उसमें किस चीज़ का कितना योगदान है ये पता होना ज़रूरी है। तो उन्हीं में से एक चीज़ है कृषि, मतलब एग्रीकल्चर, हमारा कृषि उद्योग। उसके बारे में आज हम क्या करने वाले हैं, बात करने वाले हैं। और आपके एग्जाम में जो क्वेश्चन आता है उसके लिए तो ये बड़ा ही एक अच्छा एक्सप्लेनेशन होगा, लेकिन जो लोग कॉमन है, सामान्य लोग हैं, उनको लगता है कि क्या कृषि हमारे देश के लिए ज़रूरी है या नहीं है, तो उनके मन में अगर कोई क्वेश्चन है ऐसा, तो ये उनके लिए भी ज़रूरी है। तो यही बात मैं आपको समझाऊंगा आज के क्लास में कि क्या है। आज के क्लास का जो टॉपिक बनेगा हमारा वो ये बनेगा, आज हम आपको ये समझाएंगे कि जो कृषि है भारत की अर्थव्यवस्था की रीढ़ की हड्डी मानी जाती है। जैसे बोला जाता है कि अगर आप चल रहे हो, खड़े हो सीधा, तो उसका रीज़न है आपकी रीढ़ की हड्डी। तो वही चीज़ है कि हमारे अर्थव्यवस्था की रीढ़ की हड्डी किसको कहा जाता है, कृषि को कहा जाता है। तो अब क्यों कहा जाता है वो बात समझेंगे हम और ये बताएंगे कि इंपॉर्टेंस क्या है कृषि का। तो सबसे पहली बात, भारतीय अर्थव्यवस्था में कृषि का अपना एक महत्व है। क्यों महत्व है? क्योंकि कृषि का जो मुख्य आधार है वो अर्थव्यवस्था के लिए कृषि एक क्या है, मुख्य आधार है। मतलब अर्थव्यवस्था के विकास में जो सबसे मुख्य आधार रखता है वो क्या है आपका, एक कृषि है। और यहाँ जो हमारे भारत देश है वहां पर लोगों की जीविका का, आजीविका का जो साधन है वो क्या है, कृषि है। भारत में बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो किसके ऊपर निर्भर करते हैं, टोटली कृषि के ऊपर निर्भर करते हैं। अगर कृषि बंद हो जाएगा, एग्रीकल्चर के काम बंद हो जाएंगे, तो लोगों का जीवन व्यापन जो होता है, जीने का जो, जीने के लिए जो चीज़ें चाहिए होती है, खाने पीने की चीज़ें, तो वो जो कृषि से आती है, खाने की चीज़ें मोस्ट ऑफ जो चीज़ें हैं वो किससे मिलती है आपको, कृषि से मिलती है। मतलब जो कृषि है आपके आजीविका का साधन है, मतलब आपके जीने का एक साधन है। दूसरी बात करते हैं तो भारत की जो जनसंख्या है उसका बड़ा सा हिस्सा किससे जुड़ा हुआ है, कृषि से जुड़ा हुआ है। मतलब भारत की जो जनसंख्या है उसमें बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो कृषि उत्पादन करते हैं और उसी काम में जुड़े हुए हैं। लेकिन एक और बात जो बहुत इंपॉर्टेंट है कि किसानों के लिए वित्तीय सुरक्षा प्रदान करने का भी काम कौन करता है, कृषि ही करता है। आजकल जो गांव वाले हैं, ग्रामीण क्षेत्र के जो लोग होते हैं, उनके लिए जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज होती है उनकी वित्तीय सुरक्षा का, वो क्या होता है, कृषि होता है। इसीलिए कृषि हमारे देश की अर्थव्यवस्था की रीढ़ की क्या मानी जाती है, हड्डी मानी जाती है, क्योंकि बहुत सारे लोग कृषि पर किस क्या होते हैं, निर्भर होते हैं। तो एक पॉइंट हो गया आपका, ऐसा समझ के चले, थोड़ा सा बैकग्राउंड बता दिया मैंने। दूसरा, जैसे कि कृषि के अंदर आपका जो उत्पादन है, खाद्य आवश्यकता को पूरा करने के लिए महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। जो कृषि की उत्पादन होता है आपकी खाद्य आवश्यकता, मतलब खाने के लिए जो चीजें होती हो, जो कृषि से क्या होती है, उत्पादन होती है, वो हमारी आवश्यकता को क्या करती है, पूरा करती है। कृषि से बाजारों में उपयुक्त माल उत्पन्न होता है, मतलब जो हमारे बाजार होते हैं उनमें जो सामान अच्छा आता है वो किसकी वजह से आता है, कृषि से ही आता है। और ग्रामीण और शहरी क्षेत्रों में रोजगार के अवसर भी क्या होते हैं, पैदा होते हैं। कि जिस, जैसे कोई किसान है वो क्या करेगा, वही सामान मार्केट में जाके बेचता है, इसलिए लोगों को क्या मिलता है, वो सामान अच्छे क्वालिटी का मिलता है। दूसरी बात ये कि अगर कोई किसान है वो खुद बेचना नहीं चाहता तो किसी व्यक्ति को बेचने के लिए कह देता है अपना पूरा सामान, तो वहाँ रोजगार की भी निर्मित हो जाती है। तो ये चीज़ हो जाती है। कृषि के माध्यम से जो उद्योग होते हैं उनको क्या क्या होता है, तो उनको खाद्य संस्करण, वाणिज्य, विनिर्माण सेक्टर, इन सभी चीज़ों में भी हमारा एक कृषि क्या होता है, इंपॉर्टेंट रोल अदा करता है। कृषि का महत्व भारतीय अर्थव्यवस्था में सामाजिक के साथ साथ आर्थिक संरचना में भी क्या है, महत्वपूर्ण है। मतलब समाज के दृष्टिकोण से देखा जाए कि अगर ये लोगों के जीविका का साधन है तो मतलब कृषि बहुत महत्वपूर्ण है। और दूसरी चीज, जब देश के विकास की बात आती है उसमें भी जो हमारा कृषि क्षेत्र होता है उसका सबसे ज्यादा योगदान होता है, इसलिए आर्थिक संरचना के हिसाब से भी इसको महत्वपूर्ण समझा जाता है। सही विकास देश की प्रगति के लिए महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। और कृषि का विकास मतलब समझो आपके देश का विकास, हमारे भारत देश का विकास। तो यही बात हमारे यहाँ से समझ में आती है कि कृषि क्षेत्र हमारे लिए कितना जरूरी है। अब हम मेन उन मुद्दों के बारे में बात कर लेते हैं कि कृषि क्षेत्र को रीढ़ की हड्डी क्यों कहा गया। ये जो मैंने आपको अभी तक बताया वो तो मैंने बताया कि कृषि क्षेत्र कहाँ यूज होता है, क्या इसका इंपॉर्टेंस है, किस तरीके से लोगों की जिंदगी में इंपॉर्टेंट है, किस तरीके से देश में इंपॉर्टेंट है। अब इसको कुछ पॉइंट से हम समझते हैं कि इसका इंपॉर्टेंट क्या है। तो इसका पहला इंपॉर्टेंट तो यह है, तो जो हमारे देश की जीडीपी होती है, अब आप बोलोगे सर जीडीपी यानी क्या, तो जीडीपी का मतलब होता है ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्शन। क्या होता है, ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्शन। तो ये जिसे हिंदी में क्या कहा जाता है, सकल घरेलू उत्पाद, उसमें हमारे कृषि का क्या है, महत्वपूर्ण स्थान है। जैसे भारत जो देश है, हमारा देश है, जिसमें 25% भाग हमारा किस पर है, प्राथमिक क्षेत्र पर निर्भर है, जिसमें से एक कौन है सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट, कृषि है। जो कृषि क्षेत्र होता है वो जीडीपी में अपना योगदान की बात करते हैं तो वो कितना है इसका, 18 से 51% के आसपास रहता है। किसका योगदान? ओनली अकेले कृषि का, किसमें, जीडीपी में, हमारे देश के ग्रॉस सकल घरेलू उत्पादन में। मतलब हमारे देश में कितना उत्पादन हुआ है, तो उत्पादन जितना हो रहा है एक देश में उसमें करीबन 18 से इक्यावन परसेंट तो बस क्या होता है आपका, हमारा कृषि से बनाया गया उत्पादन होता है। लेकिन गिरावट के साथ कहा जा सकता है ये दिनों दिन गिरावट होती जा रही है इसमें हमारे योगदान में, कृषि के योगदान मतलब जो कृषि का योगदान है वो जीडीपी में अब क्या हो रहा है, धीरे धीरे कम होते जा रहा है। तो कहा जा सकता है कि यह गैर कृषि उत्पादन का जो है, गैर कृषि उत्पादन जो नहीं आते कृषि के अंदर, उनका विकास क्या हुआ है, ज्यादा हुआ। क्योंकि हमारा जीडीपी धीरे धीरे, मतलब जैसे जीडीपी तो हमारा घट नहीं रहा है, लेकिन जीडीपी में जो कृषि का हिस्सा था, कृषि क्षेत्र का, वो धीरे धीरे क्या हो रहा है, कम हो रहा है, क्योंकि लोग कृषि उत्पादन के साथ साथ गैर कृषि उत्पादन में के ऊपर ज्यादा ध्यान दे रहे। एक बात सामने मिलती है। दूसरी चीज, भोजन और चारे की पूर्ति। तो आपको पता है इंसानों को जीने के लिए क्या चाहिए, भोजन चाहिए, और जानवरों को, पशुओं को जीने के लिए क्या चाहिए, चारा चाहिए। तो इंसान लाखों लोग जैसे है, उन लाखों लोगों के लिए भोजन की व्यवस्था कौन करवाता है आपका, हमारा कृषि क्षेत्र कहलाता है। और दूसरा जो करोड़ों पशु है उनको चारे की उपलब्धता भी कौन कराता है, कृषि कराता है। मतलब जो कृषि उत्पादन है वो खाद्य सुरक्षा के लिए अत्यंत क्या है, महत्वपूर्ण है। अब खाद्य सुरक्षा का मतलब क्या, तो खाने की आवश्यकता को पूरा करने में जो हमारे भारत देश की आबादी है वो बहुत ज़्यादा है, और ये खाद्य की आवश्यकता को पूरा करने में जो मदद करता है वो हमारा कौन सा क्षेत्र है, कृषि क्षेत्र है। वस्तु का सेवन जनता अपने जीवन को योग्य, जीवन योग्य आवश्यकता की पूर्ति को संतुष्ट करने के लिए करती है। मतलब जो भी हमारा कृषि क्षेत्र है वो मानव की जो जीवन की आवश्यकता होती है वस्तुओं की, उनको पूरा करने में क्या करता है, योगदान करता है। पहली बात तो, पहला बात क्या था हमारा कि जो कृषि क्षेत्र है उसका सकल घरेलू उत्पादन में क्या है, ज्यादा योगदान है। दूसरी चीज, ये जो हमारी देश की जनसंख्या है, देश की जो आबादी है, उसके भोजन की और चारे की जो पशु होते हैं उनकी उपलब्धता कौन करवा के देता है आपको, कृषि क्षेत्र करवा के देता है। फिर तीसरा जो मुद्दा है वो ये है कि ये जो हमारा कृषि क्षेत्र है ये रोजगार भी दिलवाता है। मतलब भारत में कृषि क्षेत्र में रोजगार भी एक महत्वपूर्ण स्रोत है। भारत में लगभग 50% से अधिक कार्यशील जनसंख्या कृषि क्षेत्र में लगी हुई है। मतलब भारत देश का लगभग 50% लोग आज क्या कर रहे हैं, कृषि उद्योग से जुड़े हुए या कृषि क्षेत्र से जुड़े हुए हैं। मतलब कृषि क्षेत्र जो होता है हमारे देश का, वो भारत देश को सबसे ज्यादा रोजगार दिलाने वाला एक क्षेत्र बन गया है। इसीलिए ये हमारे देश के लिए ये भी बहुत ज्यादा जरूरी चीज बन जाती है। आगे बढ़ते हैं और हम और आपको और पॉइंट से समझाते हैं कि ये जरूरी क्यों है। तो जैसे कि आप देख रहे होंगे चौथे नंबर के पॉइंट में हमारे पास लिख के आया है कि आर्थिक योगदान क्या है, आर्थिक योगदान। तो जैसे आप यहाँ देख रहे हो कि जो कृषि क्षेत्र है हमारा, उसका आर्थिक योगदान बहुत ज्यादा है। कृषि उत्पादन भारतीय अर्थव्यवस्था में एक महत्वपूर्ण हिस्सा है। ग्रामीण और शहरी क्षेत्रों के विकास को प्रोत्साहित किया जा सकता है। तो जैसे आपको पता है कि आर्थिक विकास में जो कृषि होती है नॉर्मली किस हिस्से में की जाती है, ग्रामीण हिस्से में। तो जो कृषि अगर उत्पादन का विकास हुआ है तो इन ग्रामीण क्षेत्रों का क्या हो जाता है, विकास हो जाता है। और ग्रामीण क्षेत्रों का विकास होना मतलब यही समझो कि आप शहरी क्षेत्रों का भी क्या है, विकास है। मतलब आर्थिक विकास में भी हमारा कृषि उत्पादन क्या रखता है, इंपॉर्टेंट रखता है। अब ऐसा समझो कि ग्रामीण क्षेत्र के लोग कुछ बना रहे हो, उत्पादन कर रहे हो और बेच रहे, मतलब उसकी आमदनी बढ़ रही है, पैसा कमा रहे थोड़ा बहुत, तो ग्रामीण क्षेत्र का विकास हो जाता है। लेकिन अगर किसान बेच नहीं पाता बहुत सारा सामान, तो वो क्या कहता है, शहर की किसी व्यापारी को अपना सामान बेचता है और शहर का व्यापारी क्या करता है, उस सामान को बेचता है। इससे ग्रामीण के साथ साथ किसान का फायदा तो हुआ ही हुआ, लेकिन शहर में रहने वाले उस इंसान का भी फायदा हुआ। इसलिए यहाँ ये बात गई, कही गई है कि इसमें ग्रामीण और शहरी क्षेत्रों का आर्थिक विकास होता है। किसकी वजह से? कृषि क्षेत्र की वजह से। इसलिए इसमें आर्थिक योगदान भी है। औद्योगिक कच्चा माल, तो आपको पता है हमारे देश में बहुत सारे उद्योग है और इन उद्योगों की पूर्ति के लिए जो कच्चा माल चाहिए होता है वो कहाँ से आता है? तो वो सब कच्चा माल कहाँ से आता है? हमारे कृषि से आता है। तो जितने भी कृषि ऐसा एक उद्योग है जो उद्योगों की आवश्यकता को कच्चे माल की क्या करता है, आपूर्ति करता है, जिसके द्वारा उद्योगों का विकास संभव हो पाता है। अगर कृषि से जो कच्चा माल आता है, अगर वो सामान गया ही नहीं उद्योगों के पास, तो उद्योगों का विकास होने वाला नहीं है। बहुत सारे उद्योग ऐसे हैं जो पूर्णतः कृषि पर निर्भर है। मतलब अगर कृषि अगर खत्म हो गया तो वो उद्योग भी क्या हो जाएंगे, खत्म हो जाएंगे। तो बोलने का मतलब ये कि जो उद्योग है आज भी कच्चे माल की आवश्यकता किसके ऊपर निर्भर करते हैं, कृषि के ऊपर निर्भर करते हैं। कच्चे माल के अभाव में किसी भी उद्योग का विकास किया जाना संभव नहीं है, असंभव होता है। मतलब अगर कृषि क्षेत्र का विकास नहीं है, कृषि नहीं है, तो ये समझ लीजिएगा कि उद्योगों का विकास नहीं हो सकता, उद्योग आगे बढ़ नहीं सकते। उद्योगों को भी सहायता मिलती है। अब उद्योगों को कैसे सहायता मिलती है? तो जो खाद्य प्रसंस्करण है, वाणिज्य है, विनिर्माण सेक्टर है, और इनमें क्या होती है, सहायता होती है। कृषि क्षेत्र से ही उद्योगों को सहायता होती है और इससे क्या होता है, जो रोजगार के अवसर होते हैं वो क्या होते हैं, पैदा होते हैं। तो आप इस तरीके से समझिए कि जो कृषि है वो उद्योगों के लिए भी जरूरी है। अगर कृषि नहीं तो उद्योग नहीं, इस तरीके से समझो आप। आगे की बात करते हैं तो घरेलू व्यापार में योगदान। तो जो हमारा घरेलू व्यवसाय होता है उसमें भी कृषि क्षेत्र का महत्वपूर्ण स्थान है। मतलब जो जनता होती है, जनता हम जैसे लोग हमारे आवश्यकता को पूर्ति करने के लिए जो कृषि है, हम कृषि वस्तुओं पर क्या करते हैं, भारी व्यय करती है। मतलब अपनी आवश्यकता की पूर्ति के लिए कृषि वस्तुओं पर भी भारी व्यय करती है। मतलब हम जैसे लोग, जैसे कि हमें कोई चीज चाहिए तो नॉर्मली हम जितनी भी चीजों का यूज करते हैं नॉर्मल लाइफ में, बहुत सारी आबादी ग्रामीण क्षेत्र के लोग ज्यादा, तो हम जो भी प्रोडक्ट यूज करते हैं, जो भी वस्तु यूज करते हैं, उनमें हम ज्यादा किसका यूज करते हैं, हम उन वस्तु का यूज करते हैं जिसका रिलेशन, जिसका रिश्ता किससे होता है, हमारे कृषि क्षेत्र से होता है। इसलिए घरेलू व्यापार में भी ये क्या रखता है, योगदान रखता है।
फिर है अंतर्राष्ट्रीय व्यापार में योगदान। कृषि क्षेत्र का अंतर्राष्ट्रीय व्यापार में भी क्या है, अच्छा खासा योगदान है। जैसे जो कृषि द्वारा उत्पादित चाय है, जूट है, तंबाकू है, कॉफी है, ये इन सब चीजों को निर्यात किया जाता है। निर्यात किया जाता है मतलब क्या, तो हमारे देश की इन चीजों को विदेशों में जाके क्या किया जाता है, बेचा जाता है, जिससे कि हमें विदेशी मुद्रा मिलती है और हमारा अंतर्राष्ट्रीय व्यापार क्या होता है, बढ़ता है। मतलब विदेशी मुद्रा के अर्जन में, मतलब विदेशी मुद्रा प्राप्त करने में भी कृषि क्या होता है, महत्वपूर्ण योगदान देता है। बोलने का मतलब ये कि जो इंडिया में सामान बनता है वही सामान दूसरे देश में बेचा जाता है और बहुत सारा पैसा कमाया जाता है। इसलिए हमारे देश में क्या होता है, बहुत सारा पैसा आ जाता है, विदेशी मुद्रा आ जाती है। तो इन सभी कारणों के वजह से जो मैंने आपको सात कारण बताए, ये बहुत ही बड़े कारण है, बहुत ही जरूरी कारण है। मतलब कृषि के बिना हम एक अच्छी अर्थव्यवस्था की कल्पना नहीं कर सकते। तो अगर अर्थव्यवस्था का विकास करना है तो आपको कृषि क्षेत्र का विकास करना पड़ेगा। इसलिए कृषि क्षेत्र को भारतीय अर्थव्यवस्था की क्या कहा गया है, रीढ़ की हड्डी कहा गया है। मतलब देश की अर्थव्यवस्था को चलाना है अच्छे से तो कृषि क्षेत्र का क्या होना चाहिए, विकास होना चाहिए। ऐसी नीतियां सरकार ने बनानी चाहिए जिससे कि कृषि क्षेत्र का क्या हो, विकास हो। तो ये सब चीजें मैंने आपको इस सिंगल वीडियो में समझाया और उम्मीद करता हूं कि ये सब चीजें आपके समझ में आ गए होंगी, आपके मन में कोई डाउट नहीं होगा। तो इस वीडियो में इतना ही रखेंगे हम, आगे बात करेंगे किसी नए टॉपिक के बारे में किसी नए वीडियो में। तब तक के लिए आप अपना ख्याल रखिए और पढ़ते रहिए और चीजों को समझते रहिए। तो चलिए आज के क्लास में इतना ही रखते हैं।